जोहार, मेरा नाम है अवंतिका। स्वागत है आपका न्यूज बाइस्कोप की नई पेशकश सीट स्कैनर में। सीट स्कैनर में हम लोकसभा की सीटों को स्कैन करते हैं। आज हम बात करेंगे धरती आबा भगवान बिरसा मुंडा की जन्मस्थली खूंटी की। झारखंड की चौदह में से एक लोकसभा सीट खूंटी लोकसभा सीट भी है। खूंटी लोकसभा सीट वैसे तो भाजपा का गढ़ माना जाता रहा है। यहां से भाजपा के कड़िया मुंडा आठ बार सांसद रह चुके हैं और वर्तमान में इस सीट पर भाजपा का ही कब्जा है और भाजपा से Arjun Munda यहां से सांसद हैं। बता दें, Arjun Munda ने सबसे कम उम्र में झारखंड के मुख्यमंत्री बनने का गौरव हासिल किया था। Arjun Munda महज छत्तीस साल की उम्र में झारखंड के मुख्यमंत्री बन गए थे और वर्तमान में वो केंद्र में भी मंत्री हैं। Arjun Munda केंद्रीय कृषि और जनजातीय मामले के मंत्री हैं। खूंटी लोकसभा सीट की बात करें तो खूंटी लोकसभा एस टी आरक्षित सीट है और इस क्षेत्र में मुंडा जनजाति की बहुलता है। खूंटी लोकसभा के अंतर्गत सरायकेला, खरसावां, सिमडेगा, रांची, खूंटी जिला की विधानसभा सीटें आती है। दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव में खूंटी में भाजपा ने एक बार फिर से मौजूदा सांसद Arjun Munda को ही टिकट दिया है, लेकिन अब तक इंडी गठबंधन की तरफ से किसी भी प्रत्याशी का नाम फाइनल नहीं किया गया है। लेकिन इस सीट से गठबंधन की ओर से कांग्रेस के उम्मीदवार ही Arjun Munda के सामने होंगे। अब कांग्रेस पार्टी की तरफ से कई उम्मीदवारों के नाम टिकट की रेस में शामिल हैं, जिसमें पिछली बार के कांग्रेस के प्रत्याशी कालीचरण मुंडा, समाज सेवी दयामनी बारला, घाटशिला से पूर्व विधायक प्रदीप बालमुचू और कोलेबिरा विधायक नमन विक्सल कोंगाडी का नाम शामिल है। अब इन चारों में कालीचरण मुंडा टिकट की रेस में सबसे आगे नजर आ रहे हैं। दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में कालीचरण मुंडा ने Arjun Munda को कांटे की टक्कर दी थी। कालीचरण महज चौदह सौ पैंतालीस वोटों से Arjun Munda से हारे थे। अगर कांग्रेस ने इस बार भी कालीचरण मुंडा को टिकट दिया तो पिछली चुनाव को देखते हुए इस बार भी भाजपा कांग्रेस के बीच कड़ा मुकाबला होगा। हालांकि जब से दयामनी बारला ने कांग्रेस का हाथ थामा है तब से खूंटी सीट पर उनकी भी दावेदारी मानी जा रही है और खूंटी की जनता भी दयामनी बारला को प्रत्याशी के रूप में देखना चाहती है। लेकिन अब टिकट किसे मिलेगा ये तो आने वाले समय में ही पता चल पाएगा। खूंटी लोकसभा के अंतर्गत विधानसभा की छह सीटें आती है, जिसमें खरसावां, तमाड़, तोरपा, खूंटी, सिमडेगा और कोलेबिरा की विधानसभा सीटें हैं। इन छह विधानसभा की सीटों में चार सीटें इंडी गठबंधन के पास है और दो सीटों पर भाजपा का कब्जा है। खरसावां और तमाड़ में झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायक हैं। खरसावां से दशरथ गगराई और तमाड़ में विकास कुमार मुंडा विधायक हैं। वहीं सिमडेगा और कोलेबिरा में कांग्रेस के भूषण बारा और नमन विक्सल कोंगाडी विधायक हैं। तोरपा से भाजपा के कोचे मुंडा और खूंटी से नीलकंठ मुंडा विधायक हैं।
khunti loksabha seat के इतिहास पर एक नजर डालें तो खूंटी लोकसभा में उन्नीस सौ बासठ में चुनाव शुरू हुए और उन्नीस सौ बासठ में झारखंड पार्टी से जयपाल सिंह मुंडा यहां से सांसद बने और दूसरी लोकसभा चुनाव यानी उन्नीस सौ सड़सठ में भी झारखंड पार्टी से जयपाल सिंह मुंडा ने अपनी जीत दोहराई और दोबारा सांसद बने। वहीं उन्नीस सौ इकहत्तर में तीसरी बार भी झारखंड पार्टी की जीत हुई, लेकिन इस बार नीरल एनम होरो यहां से सांसद बने। उन्नीस सौ सतहत्तर में खूंटी में जनता पार्टी से कड़िया मुंडा जीते, जिसके बाद अगली चुनाव में यानी उन्नीस सौ अस्सी में झारखंड पार्टी ने एक बार फिर वापसी की और निरल एनम होरो ने खूंटी सीट पर परचम लहराया। उन्नीस सौ चौरासी में खूंटी से कांग्रेस की जीत हुई और साइमन तिग्गा यहां से सांसद बने, जिसके बाद खूंटी में भारतीय जनता पार्टी के स्वर्णिम युग की शुरुआत हुई। भाजपा ने उन्नीस सौ नवासी में पहली बार खूंटी में खाता खोला और लगातार पांच बार खूंटी लोकसभा सीट में अपना कब्जा किया। उन्नीस सौ नवासी के बाद उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ अंठानवे और उन्नीस सौ निन्यानवे में भाजपा से कड़िया मुंडा लगातार पांच बार सांसद बने, लेकिन दो हज़ार चार में कांग्रेस ने भाजपा की जीत को रोक दिया और सुशीला केरकेट्टा यहां से पहली महिला सांसद बनी, जिसके बाद भाजपा से कड़िया मुंडा ने अपनी हार का बदला लिया और लगातार दो बार दो हज़ार नौ और दो हज़ार चौदह में इस सीट से जीत दर्ज की। लेकिन दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में भाजपा ने खूंटी सीट से Arjun Munda पर भरोसा जताया और उन्हें मैदान में उतारा। हालांकि कड़िया मुंडा की तरह Arjun Munda ने भी भाजपा की जीत को बरकरार रखा और दो हज़ार उन्नीस में खूंटी लोकसभा जीतकर Arjun Munda सांसद बने। हालांकि Arjun Munda ने दो हज़ार उन्नीस में कांग्रेस प्रत्याशी कालीचरण मुंडा से काफी कम वोटों के अंतर से जीत दर्ज की थी। अब दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव के लिए भी भाजपा ने Arjun Munda पर ही भरोसा जताया है। अब देखना होगा कि Arjun Munda एक बार और भाजपा को जीत दिला पाते हैं या इस बार यह सीट किसी और की होगी। आगे हम और भी सीटों को स्कैन करते रहेंगे। जुड़े रहे हमारे साथ, देखते रहे न्यूज़ बाइस्कोप।